हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आप जानते हो हमारे इस चैनल पे सारे वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट है और हर चीज़ की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारे सब्जेक्ट्स के साथ कराई जा रही है। प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, प्लस रिवीजन, हर चीज़ की यहाँ अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो आज हम लोग जो इस वीडियो में देखने वाले हैं वो BA LLB जो 5 ईयर का कोर्स होता है, जिसे आप ब्लैट भी कहते हो, उसके कट ऑफ के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो जितने भी प्लेलिस्ट हैं हमारे, उसमें अगर जाओगे तो आप रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, बहुत अच्छे अच्छे चैप्टर्स जैसे कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी के जो बढ़िया बढ़िया चैप्टर्स हैं जिससे बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं, you have to read and go through between these chapters, okay. तो चलिए आज देखते हैं कि 2019 में कितने कितने लोगों का काउंसलिंग हुआ था, कितना नंबर आया था किसको। और आपको मैं पहले ही बता दूं, 6/7/2019 को जो है काउंसलिंग शुरू हो गई थी और रैंक जिसका था आ, कितने रैंक तक था, तो आप देख लीजिए यहाँ पे पहला जो नंबर होगा वो रैंक का होगा, उसके बाद जो है इंडेक्स मतलब कितने नंबर आपको आए थे उसका होगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं पीसी है, मतलब physical handicapped and visual impaired के लिए है ये रैंक, बहुत कम लोगों के यूज़ का है, तो आप लोग देख के समझ लें। बट इसमें ही आप नीचे आओगे तो 11 बजे से 12 बजे तक जो ये पहला चीज़ आपको दिख रहा है, general rank from 1 to 51, ठीक है, ये जो है यहाँ से शुरू होता है। ओबीसी रैंक जो है फ्रॉम 1 टू 7 और EWS rank from 1 to 14, मतलब इतने रैंक वालों तक का 11 से 12 6/7/2019 को हुआ है काउंसलिंग। अब देखते हैं नंबर इनको कितना था। जिसने टॉप किया था भाई उसको 366 नंबर था, 364 नंबर था, 364, एंड जिसको 51 नंबर था, 51 रैंक था, उसको 320 नंबर था। उसी के हिसाब से ओबीसी वाले का 350 था टॉपर, और 322 जो था 7 रैंक वाले का था। ईडब्ल्यूएस में 364 वाला टॉपर था, 320 जो था इसका ये 14 रैंक वाला था। अब देखते हैं ओबीसी हो गया, एससी रैंक में देख लीजिए, एससी रैंक में जिसने 313 नंबर लाया था जो वो टॉपर था, ठीक है। और इसकी जो है काउंसलिंग वो हुई थी 6 तारीख को दो से बारह से 1 बजे। अब सेम चीज़ है यहाँ पे 16 से आप देख सकते हो जनरल रैंक में जिसकी जो है मेल एंड फीमेल में फ्रॉम 1 से एससी रैंक में एक रैंक वाले का 12 से 13 में हुआ, ईडब्ल्यूएस का 10 से 26 वाले का भी हुआ है। मतलब 6 तारीख को जो है वो आप देख सकते हो 156 रैंक तक, यहाँ देख लो ये 6 तारीख को ख़त्म हुआ है, 156 रैंक तक उस दिन कंप्लीट किया गया है। अब कोई आप एक चीज़ आपको अब गौर करना ये है कि उस दिन तक जनरल रैंक में 156 रैंक और 305 नंबर तक वालों का हुआ है, और हाईएस्ट नंबर मैंने आपको बताया ही, और 108 रैंक तक लास्ट में। फिर ओबीसी में तीन चौबीस रैंक तक वालों को हुआ है, ईडब्ल्यूएस में 36 रैंक वालों तक का 6 तारीख को हो गया। फिर होता है 8 तारीख को। अब देखते हैं ओबीसी रैंक से शुरू होता है 8 तारीख को।
और इस दिन जो है आप देखिए रेगुलर फ़ी है और सीट ऑन मेन कैंपस, इसके फ़ी और बाकी सारे इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड अलग से वीडियो हमारे BHU BALLBB में पड़ी हुई है कि रेगुलर फ़ी कितना है, कितना इस यहाँ पैसा लगता है, कैसे कैसे तैयारी करेंगे सबके लिए। तो BALLB के प्लेलिस्ट में ज़रूर विजिट करें। ओबीसी रैंक जो था 26 से 78 तक, जिसमें नंबर था उनको 304 से दो तक, उनका जो काउंसलिंग हुआ आठ सात को हुआ। फिर एससी रैंक सेम है दो से तिरपन रैंक वालों का, और नंबर इनको प्राप्त था दो रैंक वाले को 304 था और तिरपन रैंक वाले को 220 था, इनका भी जो है आठ तारीख को होता है। फिर एसटी में अगर बात करें तो एसटी में आप देखिए बारह से तेरह के बीच में रैंक एक से छब्बीस और दो सौ सत्तर से एक सौ इकसठ वालों का यहाँ पे काउंसलिंग हुआ था। मतलब कि एसटी में अगर आप हैं तो आपको एक सौ इकसठ नंबर मतलब एटलीस्ट आना होना चाहिए। फिर एम्प्लॉय रैंक का ये अलग सीन है, आप देख सकते हो। फिर देखते हैं इससे भी क्या नीचे के बच्चों का एडमिशन हुआ है। ये रैंक है 28 से 36, ठीक है, और नंबर है 145। हम लोग इसी तरीके से करते करते सबसे नीचे वाला रैंक ढूंढेंगे। सत्रह तारीख को इनका काउंसलिंग हुआ था और एससी जो है ये सत्ताईस सात को हुआ है, तिरसठ रैंक इनका जितना हुआ है 213 नंबर वालों का भी हुआ है, ठीक है। तो एसटी और एससी का यहाँ तक आया है 145 और 213। फिर जो है एससी रैंक का और भी नीचे गया है 204, आप देख सकिए मतलब दो आठ, मतलब क्या हुआ है यहाँ इस चीज़ को समझिए आप कि सीट जो है फुलफिल नहीं हो पाई होगी, एससी और एसटी की सीट बच गई होगी तब यहाँ पे हुआ है। अब यहाँ से आप कट ऑफ का अंदाज़ा, अंदाज़ा क्या है, एकदम ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है ये, तो ये कट ऑफ आपका हो गया उनासी रैंक, मतलब 204 कट ऑफ हो गया सबसे नीचे वाला एससी का। अच्छा 204 हो गया एससी का। एसटी का बात करें तो कितना हो गया 145, 204 145, 145 आप यहाँ देख रहे हो। अब बात करते हैं एम्प्लॉय की, तो आप लोग देख ही रहे हो ओबीसी का जो लास्ट एडमिशन यहाँ हुआ है तो ये है दो सौ बिरासी, तो दो एक सौ पैंतालीस एस टी, दो सौ चार एस सी, दो सौ बिरासी O B C. Please copy पे कहीं नोट कर लें, ठीक है। और दो सौ बिरासी ओ बी सी, अब बच गया दो, तो ई डब्ल्यू एस का जो सबसे लास्ट वाला है देखिए आप यहाँ लिखा हुआ है सत्ताईस से छत्तीस, मतलब तीन सौ पाँच जिसका ई डब्ल्यू एस में था उसका एडमिशन हो गया। और सबसे कम इसी में दिया हुआ है एक सौ छप्पन रैंक या तीन सौ पाँच, मतलब तीन सौ पाँच जो है वो जनरल का कट ऑफ कंप्लीट है, चाहे वो ओ बी सी में हो, ये ई डब्ल्यू एस में हो या फिर जनरल में हो। तो ये रहा कट ऑफ तीन सौ पाँच। फिर अगर उसके बाद जनरल की कट ऑफ थी तीन सौ पाँच, ओ बी सी की अगर कट ऑफ की बात हमने यहाँ की थी तो कितना था दो सौ बिरासी। एस सी की बात की गई थी कितनी थी तो बताइए, एससी मैं अभी आपको बता चुका हूँ, एससी का था 204 और एसटी का था 145। तो प्लीज़ नोट कर लें। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भी शेयर कर दें और हमारे प्लेलिस्ट में जरूर विजिट करें। और अगर आपने आज का current affairs नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देखिए, क्योंकि current affairs में हम मैक्सिमम 100 से 150 अलग से जीएस रिवीजन कराते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो प्लीज़ विजिट करें, ज़रूर देखें। Thank you so much.